दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों UPPCS प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य अध्ययन का सेकेंड पेपर CSAT का है, जिसको सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट कहा जाता है। UPPCS प्रारंभिक परीक्षा में CSAT के अंतर्गत 100 प्रश्न पूछे जाते हैं। चूँकि यह पेपर क्वालिफाइंग पेपर है, इसलिए इसे पास करने के लिए 33% अंक प्राप्त करना होता है। यानी कि 100 प्रश्नों में से यदि निगेटिव मार्किंग के बाद 33 प्रश्न सही होते हैं तो आप इसमें सफल होंगे। यदि कोई अभ्यर्थी इस पेपर में 33 प्रश्न सही नहीं कर पाता है तो उसे सामान्य अध्ययन प्रथम प्रश्न पत्र में भी अनुत्तीर्ण माना जाएगा। इस तरह से प्रारंभिक परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन फर्स्ट पेपर के साथ CSAT paper बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसी को ध्यान में रखकर हम CSAT के प्रीवियस ईयर्स पेपर्स को सॉल्व करेंगे और साथ ही इसकी व्याख्या भी करते चलेंगे ताकि आप प्रश्नों को आसानी से समझ सकें। इसमें सबसे पहले हम संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक कौशल यानी communication and interpersonal skill के वर्ष 2017 से 2021 तक पूछे गए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। इसका रिवीजन इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इसमें से कई प्रश्न आगे के परीक्षाओं में भी पूछे जा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं UPPCS प्रारंभिक परीक्षा के लिए CSAT के अंतर्गत संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक कौशल के पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का रिवीजन। सबसे पहले हम 2021 में पूछे गए संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक कौशल के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। देखिए, पहला प्रश्न है, प्रतिपुष्टि या जानकारी देना प्रभावी रूप से व्यवहार के प्रबंधन और कार्यकुशलता को बढ़ाने में प्रयुक्त होता है। यह प्रकार है जन संप्रेषण का, अनौपचारिक संप्रेषण का, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का या फिर समूह संप्रेषण का। तो देखिए दोस्तों, प्रतिपुष्टि या जिसको फीडबैक कहा जाता है, ये प्रभावी रूप से व्यवहार के प्रबंधन और कार्यकुशलता को बढ़ाने में अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण प्रयुक्त होता है। तो सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी प्रतिपुष्टि या फीडबैक प्रभावी रूप से अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण को बढ़ाने में प्रयुक्त होता है। अगला प्रश्न है, देखिए, दो समानांतर टीमों के बीच एक फुटबॉल मैच देखने के बाद एक व्यक्ति जोर देकर कहता है कि वह पहले से जानता था कि विशेष टीम यानी विजेता टीम जीतने वाली थी। यह एक उदाहरण है समूह सोच का, अवचेतन समस्या समाधान का, त्रुटिपूर्ण मतैक्य प्रभाव का या फिर पश्च दृष्टि अभिनति का। तो इसमें से कौन सा सही उत्तर होगा? सही उत्तर है ऑप्शन डी, पश्च दृष्टि अभिनति का। दोस्तों, पश्च दृष्टि अभिनति जो होती है यह पूर्वाग्रह एक मनोवैज्ञानिक घटना है जिसमें कोई व्यक्ति या समूह आश्वस्त हो जाता है कि उन्होंने किसी घटना के घटित होने से पूर्व ही उसकी सटीक भविष्यवाणी कर दी थी। तो सही उत्तर हो जाएगा, यदि दो समानांतर टीमों के बीच कोई फुटबॉल मैच देखने के बाद यदि एक व्यक्ति जोर देकर कहता है कि वह पहले से जानता था कि कोई विशेष टीम यानी विजेता टीम जीतने वाली थी, तो यह एक पश्च दृष्टि अभिनति का उदाहरण है। अगला प्रश्न आते हैं दोस्तों, वह संप्रेषण जो किसी संगठन में समय बचाता है और समन्वय को सहज बनाता है कहलाता है क्या? ऑप्शन देखिए, तटस्थ संप्रेषण, ऊर्ध्वगामी संप्रेषण, पार्श्विक संप्रेषण या फिर अधोगामी संप्रेषण। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, पार्श्विक संप्रेषण। दोस्तों, पार्श्विक संप्रेषण जो होता है वो एक समान समुदायों, सहकर्मियों, विभागों या किसी संगठन की इकाइयों के अंतर्गत लोगों के बीच सूचनाओं, विचारों का आदान प्रदान करता है, जो समन्वय गतिविधियों के उद्देश्यों के लिए समान पदानुक्रमित स्तर पर सामान्य स्तर को या सामान्य लक्ष्य को पूरा करता है। दोस्तों, जो पार्श्विक संप्रेषण होता है इसमें समय की बचत होती है, टीम के सदस्यों के बीच सहयोग होता है और यह समन्वय को सहज बनाता है। तो याद रखिएगा, वह संप्रेषण जो किसी संगठन में समय बचाता है और समन्वय को सहज बनाता है उसको पार्श्विक संप्रेषण कहा जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सचेतन श्रवण में बाधा नहीं है? पूर्व निर्णय, द्विक दृष्टिकोण, संदेश अतिभार या संदेश जटिलता। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? द्विक दृष्टिकोण। देखिए दोस्तों, सचेतन श्रवण में द्विक दृष्टिकोण बाधा नहीं है। देखिए, द्विक दृष्टिकोण या जिसको डुअल पर्सपेक्टिव कहा जाता है, इसको छोड़कर अन्य सभी जैसे पूर्व निर्णय, संदेश अतिभार और संदेश जटिलता, ये सचेतन श्रवण में बाधा हैं। तो याद रखिएगा, सचेतन श्रवण में द्विक दृष्टिकोण बाधा नहीं है। अगला प्रश्न है, संप्रेषण प्रक्रिया में सूचना को जानबूझकर हेर फेर करना क्या कहलाता है? ऑप्शन देखिए, निस्पंदन, दृढ़ता परकता, विचलन या फिर अमूर्तता। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर है ऑप्शन ए, निस्पंदन। संप्रेषण प्रक्रिया यानी communication में सूचना को जानबूझकर हेर फेर करना निस्पंदन कहलाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, देखते हैं कि पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल के अनुसार लोगों के मध्य जो अंतःक्रिया होती है वो कैसी होती है? पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल के अनुसार लोगों के मध्य अंतःक्रिया है व्याख्यात्मक, अंतःक्रियात्मक, सहसामयिक या सहकालिक अंतःक्रियात्मक। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? देखिए, पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल के अनुसार लोगों के मध्य अंतःक्रिया सहकालिक अंतःक्रियात्मक होती है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल ये लोगों के मध्य सहकालिक अंतःक्रियात्मक अंतःक्रिया होती है। अगला प्रश्न है, संचार प्रभावी होगा यदि वह देखिए धीरे और स्पष्ट रूप से दिया जाए, उपयुक्त माध्यम के उपयोग से दिया जाए, प्रेषक द्वारा इच्छित रूप से प्राप्त किया जाए या फिर तत्काल प्राप्त किया जाए। तो सही उत्तर है दोस्तों, संचार तभी प्रभावी होगा जब संचार तत्काल प्राप्त किया जाए। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, संचार प्रभावी होगा यदि यह तत्काल प्राप्त किया जाए। अगले प्रश्न पर आते हैं, समान समूह के सदस्यों के मध्य संप्रेषण होता है। देखिए अधोगामी संप्रेषण, पार्श्विक संप्रेषण, इष्टतम संप्रेषण या फिर ऊर्ध्वगामी संप्रेषण। आपको बताना है समान समूह के सदस्यों के मध्य जो संप्रेषण होता है वो किस तरह का संप्रेषण होता है। तो याद रखिएगा, समान समूह या फिर जो पार्श्विक एक समान समुदाय या सहकर्मी या एक समान विभाग जो होते हैं उनके सदस्यों के मध्य संप्रेषण पार्श्विक संप्रेषण होता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। और आपने अभी अभी पढ़ा है कि पार्श्विक संप्रेषण वो एक समान समुदाय, सहकर्मियों, विभागों या किसी संगठन की इकाइयों के बीच लोगों के बीच सूचनाओं, विचारों का आदान प्रदान करता है। और ये दोस्तों समय की बचत करने वाला होता है, टीम के सदस्यों के बीच सुविधा और समन्वय को बढ़ाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक पराभाषा यानी पैरा लैंग्वेज में सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन है आपके आवाज़ गुणवत्ता, मौखिक अंतःक्रिया, वाक गति या फिर स्वरमान। तो सही उत्तर है दोस्तों मौखिक अंतःक्रिया, ये पैरा लैंग्वेज यानी पराभाषा में शामिल नहीं है। तो देखिए दोस्तों, पराभाषा या पैरा लैंग्वेज जिसे गायक के रूप में जाना जाता है, ये संचार का घटक है जो अर्थ को संशोधित कर सकता है, भावनाओं को व्यक्त कर सकता है। लोगों के द्वारा बोले गए शब्दों के साथ आने वाली आवाज़ संकेतों के लिए तकनीकी शब्द है, अतः मौखिक अंतःक्रिया इसके अंतर्गत शामिल नहीं है। तो याद रखिएगा, पैरा लैंग्वेज में मौखिक अंतःक्रिया शामिल नहीं है, जबकि आवाज़ की गुणवत्ता, वाक गति और स्वरमान पराभाषा या पैरा लैंग्वेज में शामिल हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से व्यवहार परिवर्तन को प्रभावित करने की आधारभूत प्रविधि कौन सी है? ऑप्शन देखते हैं, संप्रेषण, अभिलेखन, इष्टतम विश्राम या फिर लयबद्ध मूल्यांकन। तो सही उत्तर क्या है? संप्रेषण। तो दोस्तों देखिए, संप्रेषण जो है ये व्यवहार परिवर्तन को प्रभावित करने की प्रविधि है। तो ये एक आधारभूत प्रविधि है जो लोगों की जो है व्यवहार परिवर्तन को प्रभावित करता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, अंतर्वैयक्तिक संघर्ष का सबसे अधिक उद्धृत स्रोत कौन सा है? ऑप्शन देखिए, संगठनात्मक मानक, कमजोर संप्रेषण, संरचनात्मक विन्यास या फिर सामाजिक दबाव। इनमें से आपको बताना है कि अंतर्वैयक्तिक संघर्ष का सबसे अधिक उद्धृत स्रोत कौन सा है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, कमजोर संप्रेषण। देखिए दोस्तों, अंतर्वैयक्तिक संघर्ष के लिए सबसे अधिक जो प्रभावी स्रोत है ये कमजोर संप्रेषण होगा। अगर संप्रेषण कमजोर होगा तो अंतर्वैयक्तिक सहयोग नहीं बल्कि अंतर्वैयक्तिक संघर्ष अधिक होगा। अगला प्रश्न है, सक्षमता, संबद्धता और स्वायत्तता की मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किन कौशलों का एक प्रभावी भंडार आवश्यक है? ऑप्शन देखिए, आवृत्तिक कौशल, आक्रामक कौशल, परिशुद्धता कौशल या अंतर्वैयक्तिक कौशल। तो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको आप देख सकते हैं दोस्तों। ऑप्शन डी अंतर्वैयक्तिक कौशल या इंटरपर्सनल स्किल इसमें सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों सक्षमता, संबद्धता और स्वायत्तता की मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अंतर्वैयक्तिक कौशलों का प्रभावी भंडार आवश्यक है। अगले प्रश्न पर आते हैं, संगठनों में अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है कि एक दक्ष संप्रेषण सदैव प्रभावी नहीं होता है और दूसरा है कि एक प्रभावी संप्रेषण सदैव दक्ष नहीं होता है। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। दोस्तों दोनों ही कथन आपके सही हैं, क्योंकि संगठन में अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण के लिए एक दक्ष संप्रेषण हमेशा प्रभावी नहीं होता है, ये सही है, और दूसरा एक प्रभावी संप्रेषण हमेशा दक्ष नहीं होता है। तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। 1 और 2 दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरूप या मॉडल अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण की गत्यात्मकता पर बल देता है? देखिए, रेखीय प्रतिरूप, अंतःक्रियात्मक प्रतिरूप, संव्यवहार प्रतिरूप या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है संव्यवहार प्रतिरूप, ऑप्शन सी। दोस्तों देखिए, संव्यवहार प्रतिरूप अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण की गत्यात्मकता पर बल देता है।
अगला प्रश्न है, विवाद सदैव समाहित करता है किसको? देखिए, प्रतिशोध, क्रोध, जुनून या मतभेद को। तो सही उत्तर है दोस्तों, विवाद हमेशा मतभेद को समाहित करता है। देखिए, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, विवाद में हमेशा मतभेद समाहित होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, व्यक्ति के कार्य का समय लगभग कितने प्रतिशत भाग अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में व्यस्त होता है, आपको बताना है। देखिए, प्रश्न है, व्यक्ति के कार्य समय का लगभग कितने प्रतिशत भाग अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में व्यस्त होता है? तो सही उत्तर है 80 से 90% भाग। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। दोस्तों, व्यक्ति के कार्य समय का लगभग 80 से 90% भाग अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण या इंटरपर्सनल communication में व्यस्त होता है। अब आइए देखते हैं 2020 में, वर्ष 2020 में पीसीएस परीक्षा में सीसैट के अंतर्गत जो संप्रेषण और संचार कौशल है उसके अंतर्गत जो प्रश्न पूछे गए हैं उनके बारे में देखिए। प्रश्न है कि किसके निराकरण में परिभाषा की प्रमुख उपयोगिता है। ऑप्शन है आपके तार्किक आकार के, व्याकरण के नियम के, अर्थ के या संदिग्धता के। तो सही उत्तर है दोस्तों, संदिग्धता के निवारण में या निराकरण में परिभाषा की मुख्य उपयोगिता होती है। देखिए, संदिग्धता के निराकरण में जो परिभाषा या डिफिनेशन है ये इसकी महत्वपूर्ण उपयोगिता होती है, क्योंकि हम कोई चीज़ अगर जो किसी चीज़ के बारे में जब स्पष्ट नहीं होते हैं, संदिग्ध होती है कोई चीज़, तो उसके लिए परिभाषा या डिफिनेशन की आवश्यकता होती है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, संगठनात्मक संप्रेषण में निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्वैयक्तिक अवरोध नहीं है? प्रजाति केंद्रिता, अर्थात्मकता, अनुग्रहण या छवि प्रबंधन। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? प्रजाति केंद्रिता। देखिए दोस्तों, प्रजाति केंद्रिता संगठनात्मक संप्रेषण का अंतर्वैयक्तिक अवरोध नहीं है, जबकि संगठनात्मक संप्रेषण में अंतर्वैयक्तिक अवरोध हैं। कौन कौन से? देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं अर्थात्मकता, अनुग्रहण, छवि प्रबंधन ये अंतर्वैयक्तिक अवरोध हैं, प्रजाति केंद्रिता नहीं। प्रजाति केंद्रिता में व्यक्ति स्वयं के सांस्कृतिक विश्वास और रीति रिवाजों को अन्य लोगों की तुलना में श्रेष्ठ मानता है, इसलिए विकल्प ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, संप्रेषण निष्कपटता का उच्चतम अंश पाया जाता है किसमें? अनौपचारिक संप्रेषण में, मेटा संप्रेषण में, प्रत्यक्ष संप्रेषण में या अप्रत्यक्ष संप्रेषण में, आपको बताना है। तो सही उत्तर है मेटा संप्रेषण, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, मेटा संप्रेषण में संप्रेषण निष्कपटता का उच्चतम अंश पाया जाता है। यह एक प्रकार का माध्यमिक संचार होता है और किसी जानकारी को कैसे संप्रेषित किया जाता है इस बात पर आधारित है। मेटा संप्रेषण मौखिक संचार के अनुरूप सहायक या विरोधाभासी भी हो सकता है और नहीं भी, इसलिए ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। संप्रेषण निष्कपटता का उच्चतम अंश मेटा संप्रेषण में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार सहकर्मियों के शाब्दिक अपशब्द को तितर बितर करने में सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला है रक्षात्मक हो जाना, दूसरा है वाद विवाद में पड़ जाना, तीसरा हानिकारक भाषा को स्वीकार करने से इनकार और चौथा है आक्रामक देह भाषा बनाए रखना। तो उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर है दोस्तों हानिकारक भाषा को स्वीकार करने से इनकार। तो ये देखिए दोस्तों, हानिकारक भाषा को स्वीकार करने से इनकार करना सहकर्मियों के शाब्दिक अपशब्द को तितर बितर करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। अगला प्रश्न है कि सामीप्य या प्रोक्सेमिक्स संबंधित है किससे? तटस्थ संप्रेषण से, एक दिशान्मुख संप्रेषण से, शाब्दिक संप्रेषण से या फिर अशाब्दिक संप्रेषण से आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए सामीप्य या प्रोसेमिक्स दोस्तों ये अशाब्दिक संप्रेषण से संबंधित है, तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। सामीप्य या निकटता दोस्तों अशाब्दिक संप्रेषण से संबंधित है। ये अशाब्दिक संचार की कई उपश्रेणियों में से एक है जिनमें हैप्टिक्स, काइनेसिक्स, वोकलिक्स, क्रोमैटिक्स आदि शामिल हैं, इसलिए विकल्प डी आपका सही है। सामीप्य यानी प्रोक्सेमिक्स ये अशाब्दिक संप्रेषण से संबंधित है। अगला प्रश्न है, प्रभावी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का मुख्य तत्व कौन सा है? आपको बताना है। देखिए अमूर्तता, विसंवेदीकरण, सक्रिय श्रवण या फिर आत्मकेंद्रित सुदृढ़ीकरण। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर हो जाएगा सक्रिय श्रवण प्रभावी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का मुख्य तत्व है। और आप जानते हैं कि कहा जाता है कि बोलने वाले से सुनने वाला ज़्यादा अच्छा होता है, तो इसी आधार पे आप इसकी व्याख्या कर सकते हैं। सक्रिय श्रवण प्रभावी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का मुख्य तत्व होता है। अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण मौखिक या गैर मौखिक तरीकों से होता है और इसके द्वारा लोगों के बीच सूचनाओं, विचारों का आदान प्रदान किया जाता है। इसलिए प्रभावी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में सक्रिय श्रवण यानी ध्यानपूर्वक सुनना बहुत जरूरी होता है। सक्रिय श्रवण में संदेश को केवल निष्क्रिय रूप से सुनने के बजाय जो संदेश संप्रेषित किया जाए उस पर पूरी तरह ध्यान केंद्रित किया जाता है। इसमें चेहरे के हाव भाव और प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक भी सक्रिय श्रवण के अंतर्गत आते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित है? ऑप्शन है केंद्रीकृत संप्रेषण, ऊर्ध्वगामी संप्रेषण, पार्श्विक संप्रेषण या अधोगामी संप्रेषण। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, पार्श्विक संप्रेषण। दोस्तों देखिए, पार्श्विक संप्रेषण संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित है और पार्श्विक संप्रेषण संगठनों पर एक सामाजिक रूप से उन्मुख कार्यक्रम को संदर्भित करता है। और एक प्रकार से पार्श्विक संप्रेषण दो है जो है ये आप जानते हैं कि एक समान समुदाय, सहकर्मियों या साथ में काम करने वाले लोगों के बीच जो है होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण में पराभाषीय संकेत है? देखिए, मुखाकृति अभिव्यक्ति, हाव भाव, स्वर संबंधी क्षेपण या अंग विन्यास। इसमें आपको बताना है कि किस संप्रेषण में पराभाषी या पैरा लैंग्वेज संकेत हैं। तो सही उत्तर है टोनल पिच यानी स्वर संबंधी क्षेपण। स्वर संबंधी क्षेपण ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। स्वर संबंधी क्षेपण संप्रेषण में पराभाषीय संकेत हैं और पराभाषीय संकेत मौखिक संचार के अंग होते हैं जिसमें शब्द शामिल नहीं होते हैं। ये जो कहा गया है उसके अर्थ पर जोर देते हैं। अगला प्रश्न है, किस प्रकार के संप्रेषण नेटवर्क में समूह के नेता के उद्भव की संभावना होती है लेकिन समूह के सदस्यों की तुष्टि निम्नतर होती है? चक्र प्रकार, वृत्ताकार प्रकार, श्रृंखला प्रकार या बाधित प्रकार में। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर है चक्र प्रकार में। देखिए, आप देख सकते हैं कि चक्र प्रकार के संप्रेषण नेटवर्क में समूह के नेता के उद्भव की संभावना होती है लेकिन समूह के सदस्यों की तुष्टि या फीडबैक निम्नतर होती है। चक्र प्रकार के संप्रेषण नेटवर्क में सूचनाएं एक ही व्यक्ति से प्रवाहित होती हैं। इसमें समूह के सदस्य आपस में संप्रेषण के बजाय उस व्यक्ति से संवाद करते हैं। इसमें समूह का नेता मुख्य संप्रेषक होता है, इसलिए विकल्प ए आपका सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण में संगठनात्मक मौन का एक उदाहरण है? ऑप्शन है विकृति, विलंब, निस्पंदन या अनुक्रिया का अभाव। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर आपका हो जाएगा निस्पंदन। निस्पंदन या फिल्टरिंग जो होता है ये ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण में संगठनात्मक मौन का उदाहरण है। ऊर्ध्वगामी संचार निस्पंदन तब होता है जब कर्मचारी पर्यवेक्षक के माध्यम से ऊपरी स्तर के प्रबंधन के लिए तत्काल संदेश भेजते हैं, इसलिए विकल्प सी आपका सही सुमेलित है। अगला प्रश्न थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, इसमें नहीं पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन सा सकारात्मक श्रवण का रूप नहीं है? नैदानिक श्रवण, परावर्तित श्रवण, परानुभूतिक श्रवण या फिर निर्णयात्मक श्रवण। तो इसमें से आपसे पूछा गया है कि कौन सा सकारात्मक श्रवण का रूप नहीं है। तो सही उत्तर हो जाएगा निर्णयात्मक श्रवण।
दोस्तों देखिए, नैदानिक श्रवण, परावर्तित श्रवण, परानुभूतिक श्रवण ये सकारात्मक श्रवण के रूप हैं, जबकि जो निर्णयात्मक श्रवण जो होता है यानी जजमेंटल लिसनिंग, ये सकारात्मक श्रवण का रूप नहीं है। इसमें जो श्रोता होता है वो संदेश के कुछ अंश में से ही निर्धारित कर लेता है कि जो कहा जा रहा है वो सही है कि गलत है, उचित है या अनुचित है। इसलिए विकल्प डी आपका सही उत्तर है। ये दोस्तों सकारात्मक श्रवण का रूप निर्णयात्मक श्रवण नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शोर यानी नॉइज से संबंधित संप्रेषण में बाधा नहीं है? प्रत्यक्ष ज्ञानात्मक समस्याएं, सूचना अधिभार, द्विक आद्य प्रारूप या सांस्कृतिक विभिन्नताएं। तो सही उत्तर है डायडिक आर्क टाइप्स। देखिए द्विक आद्य प्रारूप, यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। द्विक आद्य प्रारूप शोर से संबंधित संप्रेषण में बाधा नहीं है, जबकि प्रत्यक्ष ज्ञानात्मक समस्याएं, सूचना अधिभार और सांस्कृतिक विभिन्नताएं ये शोर से संबंधित संप्रेषण में बाधा हैं। द्विक आद्य प्रारूप शोर से संबंधित संप्रेषण में बाधा नहीं है। अगला प्रश्न है, संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश रूपांतरण की सफलता की जांच की जा सकती है कैसे? कूट संकेतन द्वारा, माध्यम द्वारा, प्रतिपुष्टि द्वारा या निष्क्रिय विसंकेतन द्वारा। तो सही उत्तर है किसी संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश रूपांतरण की जो सफलता है उसकी जांच फीडबैक या प्रतिपुष्टि के द्वारा की जाती है। प्रतिपुष्टि या फीडबैक दोस्तों ये संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश रूपांतरण की सफलता की जांच इससे की जाती है। विकल्प सी आपका सही उत्तर है। और आप जानते हैं किसी भी संप्रेषण में एक सेंडर यानी प्रेषक होता है, दूसरा संदेश होता है, फिर उसका चैनल यानी माध्यम होता है, उसके बाद उस संदेश के सेंडर के बाद इसका रिसीवर यानी प्राप्तकर्ता होता है, फिर प्राप्तकर्ता जो होता है वो प्रेषक यानी सेंडर को फीडबैक देता है और इससे ये पता चलता है कि संदेश का सही प्रकार से जो है वो संप्रेषण हुआ है। तो प्रेषक, प्रेषक के बाद संदेश, संदेश का एक माध्यम होता है, उसके बाद उस माध्यम से वो रिसीवर तक पहुंचता है, फिर रिसीवर उसका फीडबैक प्रेषक को देता है। अगला प्रश्न है कि पार विभागीय समितियां किसके रूप हैं? इष्टतम संप्रेषण का, ऊर्ध्वगामी संप्रेषण का, अधोगामी संप्रेषण का या फिर पार्श्विक संप्रेषण का। तो सही उत्तर है दोस्तों पार विभागीय समितियां पार्श्विक संप्रेषण का रूप हैं। और किसी संस्था में एक ही पदक्रम पर कुछ सहकर्मी होते हैं जिनके मध्य सूचना, विचार और भावनाओं का आदान प्रदान, ये पार्श्विक संप्रेषण कहलाता है। विकल्प डी आपका सही उत्तर है।
अब आइए वर्ष 2019 में पूछे गए प्रश्नों को देख लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का एक अन्य नाम क्या है? तो आप जानते हैं अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का एक अन्य नाम द्विक संप्रेषण है। तो सही उत्तर देखिए, सही उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, द्विक संप्रेषण। द्विक संप्रेषण का मतलब ये है कि दो व्यक्तियों के बीच संचार के लिए ये द्विक संप्रेषण शब्द प्रयोग होता है। और आप जानते हैं कि अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में कम से कम दो लोग तो होने ही चाहिए, इसलिए इसको द्विक संप्रेषण के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में स्रोत परामक के कार्य निभाए जाते हैं किसके द्वारा? तो उत्तर है दोस्तों, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में स्रोत परामक के प्रकार प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा निभाए जाते हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य जो संप्रेषण होता है इसको अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण कहते हैं और इससे घनिष्ठ और दीर्घकालिक संबंध बनते हैं। इसलिए अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में स्रोत और परामक के कार्य प्रत्येक व्यक्ति द्वारा निभाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, रंगों से संप्रेषण के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन देखिए, रंग विद्या, एक रंग अनुसूची, बहुरंग अनुसूची और रंग विज्ञान। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर है दोस्तों, रंगों से संप्रेषण के लिए रंग विद्या शब्द का प्रयोग किया जाता है और यह गैर मौखिक प्रकार का संप्रेषण होता है। जैसे लाल रंग का प्रयोग खतरे को प्रयोग करने के लिए, खतरे को दर्शाने के लिए किया जाता है। तो इस तरह से जो रंगों का संप्रेषण होता है उसके लिए रंग विद्या शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, दूसरों के साथ प्रभावी संप्रेषण करने की किसी व्यक्ति की क्षमता क्या कहलाती है? तो आप जानते हैं इसको अंतर्वैयक्तिक क्षमता कहते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अंतर्वैयक्तिक दक्षता या अंतर्वैयक्तिक क्षमता, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। आप जानते हैं कि दूसरों के साथ प्रभावी संप्रेषण करने की किसी व्यक्ति को क्षमता को इंटरपर्सनल स्किल कहा जाता है और इंटरपर्सनल स्किल में दूसरे और समुदायों के साथ संप्रेषण करने की क्षमता शामिल होती है, जो कि पारस्परिक रूप से लाभप्रद होती है। अगला प्रश्न है, जब आप अन्य अभिविन्यासित हो जाते हैं तो आप क्या करते हैं? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर हो जाएगा, जब आप अन्य अभिविन्यासित हो जाते हैं तो आप अपनी सत्यनिष्ठा को बनाए रखते हुए अन्य लोगों की आवश्यकताओं, प्रेरणाओं और इच्छाओं के बारे में विचार करते हैं। ये ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है दोस्तों। और ये भाव जो है दोस्त, परिवार तथा सहकर्मियों के बीच संबंधों को प्रगाढ़ करने में आवश्यक है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, समस्त अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का अधिभावी विचारणीय तत्व क्या है? देखिए, लोचशीलता, अमूर्तता, विस्थापन या संदर्भ। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, संदर्भ। देखिए दोस्तों, समस्त अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का जो अधिभावी विचारणीय तत्व है वो संदर्भ यानी कॉन्टेक्स्ट होता है। संदर्भ स्थितिजन्य और सामाजिक दोनों हो सकता है। स्थितिजन्य संदर्भ इस बात से संबंधित है कि संप्रेषण कहाँ हो रहा है, जबकि सामाजिक संदर्भ संचार में प्रतिभागियों की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों से संबंधित होता है। तो याद रखिएगा, संपूर्ण अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में कॉन्टेक्स्ट या संदर्भ बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, संप्रेषण प्रतिभागियों का चयन किन कारकों द्वारा प्रभावित होता है? तो देखिए दोस्तों, संप्रेषण प्रतिभागियों का जो चयन होता है वो सानिध्य, उपयोगिता और अकेलापन पर प्रभावित होता है। सानिध्य क्या होता है? तो ये संवाद के समय किसी व्यक्ति की स्थिति और शारीरिक निकटता से संबंधित है। उपयोगिता, ये संवाद कर रहे दोनों पक्षों के अपने अपने विचारों द्वारा एक दूसरे को कैसे संतुष्ट करना चाहिए उससे संबंधित है। और अकेलापन संवाद के समय उदासीनता या असहजता के कारण उत्पन्न होता है। तो याद रखिएगा, संप्रेषण प्रतिभागियों का चयन सानिध्य, उपयोगिता और अकेलापन से प्रभावित होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कालिक संप्रेषण का अध्ययन जाना जाता है किस रूप में? कालिक संप्रेषण या टेम्पोरल communication का अध्ययन क्रोनेमिक्स के रूप में जाना जाता है। तो याद रखिएगा ऑप्शन डी, क्रोनेमिक्स। क्रोनेमिक्स को कालिक संप्रेषण या टेम्पोरल communication कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संप्रेषण अंतःक्रिया के रूप में परिप्रेक्ष्य के अनुसार प्रतिपुष्टि। देखिए, कभी इरादतन नहीं होती है, सदैव इरादतन होती है, शायद ही कभी लाभकारी होती है, कभी कभी गैर इरादतन होती है। तो इसमें से सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? संप्रेषण अंतःक्रिया के रूप में परिप्रेक्ष्य के अनुसार प्रतिपुष्टि कभी कभी गैर इरादतन होती है। तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों, गैर इरादतन प्रतिपुष्टि में व्यक्ति बिना किसी भेद्यता या पारदर्शिता के अपनी भावना या निर्णय व्यक्त करता है। तो इस तरह से संप्रेषण अंतःक्रिया के रूप में परिप्रेक्ष्य के अनुसार प्रतिपुष्टि कभी कभी गैर इरादतन होती है। अगला प्रश्न है, जटिल समस्याओं की स्थिति में समूह निष्पादन उच्चतर होता है किस प्रकार के नेटवर्क में? तो उत्तर है आपका सही उत्तर हो जाएगा विकेंद्रित नेटवर्क यानी डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क में जटिल समस्याओं की स्थिति में समूह निष्पादन उच्चतर होता है जब नेटवर्क विकेंद्रित होता है। तो आप देखिए दोस्तों, डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क ऐसा संचार नेटवर्क होता है जिसमें सभी समूह के सदस्यों की समान संख्या में संचार चैनलों तक पहुंच होती है और विकेंद्रित नेटवर्क में जटिल समस्याओं की स्थिति में समूह निष्पादन अधिकतम होता है। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, प्रभावी संप्रेषण में अवरोधक तत्व क्या क्या होते हैं, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों, संचार प्रभावी संप्रेषण या संचार में बाधा जो होती है वो अवरोधक तत्व है। तो इसमें नीति प्रवचन, निर्णय परक होना और सांत्वना प्रदायी टिप्पणियां जो होती हैं ये प्रभावी संप्रेषण में अवरोधक या बाधा के रूप में हैं और ये संदेश के प्रभाव को कमज़ोर कर देते हैं। इसलिए संदेश को ग्रहण करने और उसके अर्थ समझने समझाने में परेशानी होती है। और इसमें नीति प्रवचन, निर्णय परक होना और सांत्वना प्रदायी टिप्पणियां प्रभावी संप्रेषण में अवरोधक का कार्य करती हैं। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, जनप्रवाद की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? देखिए, इनमें से किसी भी दिशा में जाने की छूट होती है। यह समूह सदस्यों की सामाजिक आवश्यकताओं को संतुष्ट करने को उद्धृत होता है, यह प्रबंधन द्वारा नियंत्रित होता है, या फिर इसमें शामिल लोगों को स्वहितों को पूरा करने के लिए व्यापक रूप से प्रयुक्त होता है। तो आपको बताना है जनप्रवाद संचार विधि जो है इसकी विशेषता क्या नहीं है। तो सही उत्तर है दोस्तों, यह प्रबंधन द्वारा नियंत्रित होता है, ये जनप्रवाद की विशेषता नहीं है। जनप्रवाद संचार विधि ये अनौपचारिक यानी इनफॉर्मल विधि है और ये लोगों के सह अस्तित्व के कारण उत्पन्न होती है और प्रबंधन द्वारा नियंत्रित नहीं होती है। अगला प्रश्न है, आमने सामने के संप्रेषण का संदर्भ होता है कैसा? देखिए, आद्य प्रारूप, समकालिक, अतुल्यकालिक या समकालिक और अतुल्यकालिक दोनों। तो सही उत्तर है दोस्तों, आमने सामने का जो संप्रेषण होता है वो समकालिक संप्रेषण होता है, जिसको कि सिंक्रोनस कहा जाता है। समकालिक, दोनों व्यक्ति एक समय में बातचीत करने के लिए उपस्थित होते हैं, इसलिए आमने सामने के संप्रेषण को समकालिक संप्रेषण कहा जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, किसी समूह या संगठन के संप्रेषण के प्रमुख प्रकार या प्रकार्यों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित करता है, यह अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, यह भावनाओं को संवेदनात्मक अभिव्यक्ति का अवसर प्रदान करता है, या यह निर्णय लेने को सहज बनाता है। तो इसमें आपको कूट के आधार पर बताना है कि किसी समूह या संगठन में संप्रेषण के प्रमुख प्रकार कौन से हैं। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, संप्रेषण का जो प्रमुख प्रकार है ये चारों हो जाएंगे, क्योंकि किसी समूह में जो संगठन या संप्रेषण सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित करता है, अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, भावनाओं को संवेदनात्मक अभिव्यक्ति का अवसर देता है और निर्णय को सहज बनाता है। तो इसलिए ये सारी चीज़ें आपकी सही हैं। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। 1, 2, 3, 4 ये सभी सही हैं।
अब आइए देखते हैं दोस्तों वर्ष 2018 में संचार और जो इंटरपर्सनल स्किल से पूछे गए जो प्रश्न हैं उनको। संप्रेषण के प्रक्रम में अंतिम चरण कौन सा है? संकेतन, संदेश, विसंकेतन या प्रतिपुष्टि। तो आप जानते हैं दोस्तों संप्रेषण जो होता है उसका जो चरण होते हैं, सबसे पहला होता है संदेश, उसका संकेतन यानी डिकोडिंग, फिर उसको भेजा जाता है, उसका संप्रेषण किया जाता है, फिर उसका विसंकेतन होता है, फिर प्राप्तकर्ता और प्राप्तकर्ता से फीडबैक के रूप में वो संदेश देने वाले तक पहुंचता है। तो दोस्तों देखिए, प्रभावी संप्रेषण चक्र का अंतिम चरण ये प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक होता है। ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किसी संगठन में वह संप्रेषण जो अधीनस्थों के लक्ष्यों को निर्दिष्ट करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है वो क्या कहलाता है? तो सही उत्तर है अधोगामी संप्रेषण। देखिए, किसी संगठन में अधीनस्थ यानी सबऑर्डिनेट के लक्ष्यों को निर्दिष्ट करने के लिए अधोगामी संप्रेषण प्रयुक्त किया जाता है और इस प्रकार के संप्रेषण में सूचना का संचार पदानुक्रमित संरचना के माध्यम से ऊपर से नीचे की ओर होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा किसी कार्यस्थल में संप्रेषण की एक बाधा नहीं है? तो देखिए, शोर एक बाधा है, पूर्वाग्रह भी बाधा है, सक्रिय श्रवण बाधा नहीं है और अनुपयुक्त माध्यम आपका बाधा है। तो याद रखिएगा, किसी कार्यस्थल में संप्रेषण की बाधा नहीं है, सक्रिय श्रवण दोस्तों संप्रेषण की बाधा नहीं है, बल्कि शोर, पूर्वाग्रह और अनुपयुक्त माध्यम संप्रेषण की बाधाओं में आते हैं। अगला प्रश्न है, पौधा एक वानस्पतिक जीवधारी है, यह उदाहरण किसका है? तो दोस्तों देखिए, पौधा एक वानस्पतिक जीवधारी है, ये पर्यायवाची परिभाषा का उदाहरण है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। पर्यायवाची परिभाषा क्या होती है दोस्तों? इसमें किसी शब्द या प्रतीक को दूसरे शब्द या प्रतीक का समान अर्थ देकर परिभाषित किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का अंग नहीं है? आपको बताना है। ऑप्शन है आपके माध्यम, जीवन मूल्य और दृष्टि, संचरण और सूचना। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर आप देख सकते हैं कि संप्रेषण प्रक्रिया का अंग जीवन मूल्य और दृष्टि नहीं है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए, जीवन मूल्य और दृष्टि संप्रेषण प्रक्रिया का हिस्सा नहीं है और किसी संप्रेषण प्रक्रिया में माध्यम, संचरण और सूचना तीनों ही संप्रेषण के मुख्य भाग हैं। अगला प्रश्न है, किसी संगठन में अधिकारी और अधीनस्थों के मध्य नियमित अंतरक्रिया का सबसे बड़ा लाभ क्या है? तो उत्तर है दोस्तों, किसी संगठन में अधिकारी और अधीनस्थों के मध्य नियमित अंतःक्रिया का सबसे बड़ा लाभ ये है कि यह प्रभावी निर्णय निर्माण को सुगम बनाती है। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। 50 का ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। किसी संगठन में अधिकारी और अधीनस्थों के मध्य नियमित अंतःक्रिया का सबसे बड़ा लाभ ये है कि ये प्रभावी निर्णय निर्माण को सुगम बनाती है।
अगला प्रश्न है, देखिए एक कथन है कि लोहा एक सस्ती धातु है, यह उदाहरण है किसका? देखिए आकस्मिक परिभाषा का, अलंकारिक परिभाषा का, पर्यायवाची परिभाषा का या फिर अव्याप्त परिभाषा का। तो सही उत्तर है लोहा एक सस्ती धातु है, यह आकस्मिक परिभाषा का उदाहरण है। दोस्तों आकस्मिक परिभाषा अनौपचारिक तार्किक तर्क दोष है, इसे सामान्य नियम तर्क दोष भी कहा जाता है। इस तर्क दोष में कोई व्यक्ति ऐसी स्थिति के लिए सामान्य नियम का उपयोग करता है जिसमें कोई नियम लागू नहीं होता है। तो लोहा एक सस्ती धातु है, ये आकस्मिक परिभाषा का उदाहरण है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कक्षागत संप्रेषण में शामिल नहीं है? अप्रत्यक्ष संप्रेषण, अनौपचारिक संप्रेषण, मौन संप्रेषण या फिर औपचारिक संप्रेषण। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका, देखिए कक्षागत संप्रेषण में दोस्तों देखिए अप्रत्यक्ष संप्रेषण शामिल नहीं है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए दोस्तों अप्रत्यक्ष संप्रेषण कक्षागत संप्रेषण में शामिल नहीं है। कक्षागत यानी क्लास के संप्रेषण में जो संप्रेषण होता है वो प्रत्यक्ष होता है, जबकि इसमें अनौपचारिक, मौन और औपचारिक तीनों संप्रेषण संभव हैं। अगला प्रश्न है, किस उद्देश्य के लिए वृत्ताकार संचार सर्वाधिक उपयुक्त है? तो सही उत्तर होता है दोस्तों सदस्य संतुष्टि के लिए वृत्ताकार संचार सर्वाधिक उपयुक्त होता है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, सदस्यों की संतुष्टि के लिए। दोस्तों जो वृत्ताकार संचार होता है उसमें प्रेषक, ये देखिए यहाँ पर एक वृत्त की तरह होता है, यहाँ पर प्रेषक होता है, प्रेषक से कोई सूचना या संदेश प्रसारित किया जाता है और वो प्रणाली यानी चैनल के माध्यम से होता हुआ रिसीवर तक पहुँचता है और रिसीवर से प्रतिपुष्टि के द्वारा जो फीडबैक होता है उसके द्वारा फिर पुनः प्रेषक तक यानी सेंडर तक उसका जो है प्रतिपुष्टि या फीडबैक पहुंच जाता है। तो ये सदस्य संतुष्टि का सर्वाधिक उपयुक्त संचार है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सुनने को सर्वाधिक अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है किस रूप में? तो सही उत्तर है जब हम किसी सभा या सम्मेलन में वक्ता द्वारा कही गई बातों का सही सही अर्थ निकालने में सक्षम होते हैं। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, और जो हम सुनते हैं उसका अर्थ निकालने में प्रयुक्त एक प्रक्रिया के रूप में सुनने को सर्वाधिक अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, प्रतिक्रिया देना या रिएक्ट करने से आप क्या समझते हैं? तो प्रतिक्रिया देने का मतलब ये है कि दोस्तों जब हम एक संदेश के प्रति अपनी समझ की पुष्टि करते हैं। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए प्रतिक्रिया देने में हम ये समझते हैं कि जब हम किसी वक्ता या नेता के भाषण को सुनते हैं और सुनने के बाद उसकी बातों की प्रतिक्रिया देते हैं, चाहे वह प्रतिक्रिया नकारात्मक हो या सकारात्मक, तो ये घटना दर्शाती है कि हम अपनी समझ की पुष्टि कर रहे हैं या अपनी समझ की पुष्टि करने में सक्षम हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षैतिज संप्रेषण का एक प्रकार है? देखिए, पार्श्विक संप्रेषण, अधोगामी संप्रेषण, ऊर्ध्वगामी संप्रेषण या तटस्थ संप्रेषण। तो सही उत्तर हो जाएगा पार्श्विक संप्रेषण। दोस्तों, पार्श्विक संप्रेषण क्षैतिज संप्रेषण का एक प्रकार है और क्षैतिज संप्रेषण इसमें प्रतिपोष्ट, प्रेषक, गृहीता यानी रिसीवर, संदेश और चैनल यानी प्रणाली शामिल होती है। तो याद रखिएगा, क्षैतिज संप्रेषण का प्रकार पार्श्विक संप्रेषण है। अगला प्रश्न है, अधोलिखित में से कौन सा विकल्प शाब्दिक संवाद को इंगित करता है? देखिए, प्रोफेसर शर्मा ने अपना व्याख्यान कक्षा में दिया, प्रोफेसर वर्मा ने अपना संदेश मोबाइल द्वारा छात्रों को दिया, माँ का ध्यान अपनी ओर करने के लिए बच्चा रो रहा था और दीपक ने छुट्टी के आवेदन के लिए पत्र लिखा। तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा विकल्प शाब्दिक संवाद को इंगित करता है। तो उत्तर है ऑप्शन ए, प्रोफेसर शर्मा ने अपना व्याख्यान कक्षा में दिया। दोस्तों, ये शाब्दिक संवाद का उदाहरण है, क्योंकि शाब्दिक संवाद के नाम से स्पष्ट है कि इसमें बोलकर संवाद किया जाता है। अगला प्रश्न है, हाव भाव द्वारा संप्रेषण संबंधित है किससे? तो सही उत्तर है काइनेसिक्स। देखिए, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, काइनेसिक्स जो है ये हाव भाव से संप्रेषण कहलाता है और काइनेसिक्स शारीरिक भाव भंगिमा के लिए एक तकनीकी शब्द है और ये संचार का एक गैर मौखिक रूप है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक संप्रेषण का रूप नहीं है? देखिए, साक्षात्कार, मनोरंजक उपन्यास पढ़ना, संवाद या सामाजिक अंतःक्रिया। तो क्या हो जाएगा, संप्रेषण का रूप क्या नहीं है? तो मनोरंजक उपन्यास पढ़ना, ऑप्शन बी। दोस्तों, मनोरंजक उपन्यास पढ़ना ये communication का रूप नहीं है, जबकि इंटरव्यू यानी साक्षात्कार, संवाद और सामाजिक अंतःक्रिया ये संप्रेषण के रूप हैं। अब आइए वर्ष 2017 में पूछे गए प्रश्नों को रिवाइज करते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है कि अधोलिखित में से कौन सा सकारात्मक संप्रेषण माध्यम नहीं है? ज़्यादा वैयक्तिक होना, दोनों पक्षों को तत्काल पुनर्निवेश, टनल दृष्टि या फिर समाधान की शीघ्र प्राप्ति। तो इसमें आपसे पूछा गया है कि कौन सकारात्मक संप्रेषण माध्यम नहीं है। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ज़्यादा वैयक्तिक होना। देखिए, संप्रेषण में अधिक वैयक्तिक होने से इसमें संगठनात्मक हितों की बजाय व्यक्तिगत हितों को अधिक महत्व दिया जाने लगता है, जिसके कारण ये सकारात्मक संप्रेषण नहीं बन पाता है। तो ज़्यादा वैयक्तिक होना दोस्तों या ज़्यादा पर्सनल होना सकारात्मक संप्रेषण का माध्यम नहीं है।
अगला प्रश्न है, संचार में निस्पंदन के बुरे प्रभाव को कम करने के लिए किस उपाय का प्रयोग किया जाता है? तो सही उत्तर क्या है दोस्तों? सही उत्तर हो जाएगा आपका लघु परिधिकरण। देखिए ऑप्शन सी, संचार में निस्पंदन के बुरे प्रभाव को कम करने के लिए लघु परिधिकरण का प्रयोग किया जाता है और ये संचार को सुचारू रूप से चलाने में मदद करता है और संचार मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर करता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, चयन यानी विकल्पों को संकुचित करने में प्रयुक्त प्रविधियों की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर हो जाएगा निर्णय लेना या फिर डिसीजन मेकिंग। बर्नार्ड ने व्यापक विश्लेषणात्मक आधार प्रस्तुत करते हुए स्पष्ट किया है कि निर्णयन व्यापक रूप से चयन यानी विकल्पों को संकुचित करने के लिए प्रयुक्त प्रविधि है। तो याद रखिएगा, चयनों को संकुचित करने में प्रयुक्त प्रविधियों की प्रक्रिया निर्णयन या निर्णय लेना कहलाती है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। देखिए, निम्नलिखित में से किस संप्रेषण अंतःक्रिया में हमें अवश्य ध्यान देना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए? ऑप्शन है संरचनात्मक नियम, संगठनात्मक नियम, वियोजक नियम या फिर नियामक नियम। इसमें आपको बताना है कि हमें ये अवश्य ध्यान देना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए। तो सही उत्तर है नियामक नियम। देखिए दोस्तों, ये संप्रेषण के नियामक नियम हमें ये समझाते हैं कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इसलिए इस पर हमें अवश्य ध्यान देना चाहिए। अगला प्रश्न है, संचार प्रक्रिया में निम्नांकित में से कौन सा चरण पहले आता है? संचारण, कूटानुवाद, समझना या फिर कूटलेखन। तो ये जो ऑप्शन है इनमें से कूटलेखन चरण सबसे पहले आता है। देखिए दोस्तों, संचार प्रक्रिया में सबसे पहले कूटलेखन आता है और कूटलेखन के बाद संदेश बनता है, फिर कूटानुवाद होता है और उसके बाद उसकी प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक आता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन उस कौशल को स्पष्ट करता है जो अंतःक्रिया और संप्रेषण को सुगम बनाता है? ऑप्शन है प्रबंधकीय कौशल, सामाजिक कौशल, संबंध परक कौशल या फिर प्रत्यात्मक कौशल। तो सही उत्तर है दोस्तों सामाजिक कौशल या सोशल स्किल। देखिए दोस्तों, सामाजिक कौशल अंतःक्रिया और संप्रेषण को सुगम बनाता है। सामाजिक कौशल वे कौशल हैं जिनका उपयोग हम इशारे, भाव भंगिमा और अपनी व्यक्तिगत उपस्थिति के माध्यम से मौखिक और गैर मौखिक दोनों तरह से संप्रेषण के लिए करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन द्वंद्व समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया है, आपको बताना है।
देखिए, महत्वपूर्ण मामलों को पहचानना और अनुक्रिया करना, समझौता पाने की अक्षमता, भूलने या विस्मृत करने की क्षमा करने की तत्परता और यह विश्वास की दोनों पक्षों के हितों की रक्षा की जा सकती है। तो सही उत्तर है दोस्तों द्वंद्व समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया समझौता पाने की अक्षमता है। देखिए, संगठन में द्वंद्व समाधान के लिए सबसे पहले महत्वपूर्ण मामलों को पहचानना होता है, अनुक्रिया करना होता है, भूलना और विस्मृत करना और क्षमा करने की तत्परता, और ये विश्वास की दोनों पक्षों के हितों की रक्षा की जा सकती है, महत्वपूर्ण तरीके हैं। जबकि समझौता पाने की अक्षमता एक अस्वस्थ अनुक्रिया है। यही आपसे पूछा भी गया था कि द्वंद्व समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया क्या है, तो ये है समझौता पाने की अक्षमता। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग अंतर्वैयक्तिक संबंध जो है व्यक्त करने में नहीं किया जाता है? ऑप्शन है लोक कौशल, मृदु कौशल, जीवन कौशल और संगठनात्मक कौशल। तो सही उत्तर है दोस्तों अंतर्वैयक्तिक संबंध बनाने में संगठनात्मक कौशल का प्रयोग नहीं किया जाता है। और संगठनात्मक कौशल के अंतर्गत परस्पर मानवीय व्यवहार नहीं आता है। संगठनात्मक कौशल कुछ ऐसे स्किल है जो आप में एक कर्मचारी के रूप में हो सकती हैं। ये संगठन में तनाव कम करने और कर्तव्यों को अधिक कुशलता से पूरा करने में प्रयुक्त होते हैं। जबकि अंतर्वैयक्तिक संबंध बनाने में दोस्तों लोक कौशल, मृदु कौशल और जीवन कौशल का प्रयोग किया जाता है, संगठनात्मक कौशल का नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न है, औपचारिक दिशा निर्देश और प्राधिकार पदानुक्रम संचार के किस प्रकार के उदाहरण हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, देखिए औपचारिक दिशा निर्देश और प्राधिकार पदानुक्रम ये संचार के नियंत्रण यानी कंट्रोल के उदाहरण हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, औपचारिक दिशा निर्देश और प्राधिकार पदानुक्रम संचार सदस्यों के व्यवहार को विविध तरीकों से नियंत्रित करते हैं। अगला प्रश्न है, समानुभूति के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है? देखिए, समानुभूति और सहानुभूति दोनों समान हैं। और दूसरा है कि व्यक्ति में दूसरों की भावनाओं को समझना समानुभूति है। तो देखिए यहाँ पर कौन सा कथन आपका सही है? तो सही उत्तर पहले समझ लेते हैं। सहानुभूति का अर्थ है दूसरों की भावनाओं या अनुभूतियों को समझना और उन्हें महसूस करने की क्षमता, जबकि समानुभूति में दुखी व्यक्ति से अपने को जोड़ते हुए अपनी भावनाएं भी उस व्यक्ति तक प्रेषित की जाती हैं। इसलिए इसमें केवल कथन दो सही है, ऑप्शन बी सही उत्तर है, केवल दो। ए आपका गलत है क्योंकि सहानुभूति और समानुभूति दोनों समान नहीं हैं।
अगला प्रश्न है, संचार में सबसे महत्वपूर्ण शब्द कौन सा है? तुम और मैं, वह और वे, तुम और हम या मैं और वे। तो सही उत्तर है तुम और हम। देखिए, संचार में सबसे महत्वपूर्ण शब्द दोस्तों तुम और हम हैं। अगला प्रश्न है कि अशाब्दिक संचार में निहित है क्या क्या। इसमें आपको बताना है अशाब्दिक संचार में क्या क्या निहित है। दोस्तों, अशाब्दिक संचार का अर्थ क्या होता है? जो संचार बिना शब्दों के किया जाए, यानी शब्द रहित संचार। तो ये इसमें भावभंगिमा यानी देह भाषा, मुखी अभिव्यक्ति और लहजा प्रयुक्त किया जाता है। तो देखिए ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है, अशाब्दिक संचार में देह भाषा, मुखी अभिव्यक्ति और लहजा प्रयोग किया जाता है। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, अंतर्वैयक्तिक संबंधों में किसमें अधिक समय लगता है आपको बताना है। आदान प्रदान में, संचार में, संव्यवहार में या विश्वास बनाने में। तो सही उत्तर है दोस्तों, अंतर्वैयक्तिक संबंधों में विश्वास बनाने में अधिक समय लगता है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। और इसमें व्यक्ति एक दूसरे के व्यक्तित्व के सभी पहलुओं को जांचते परखते हैं, इसलिए इंटरपर्सनल जो रिलेशंस होते हैं इसमें सबसे अधिक समय विश्वास बनने में लगता है। तो दोस्तों, इसमें हमने 2017 से लेकर 2021 तक के जो प्रश्न पूछे गए हैं संचार और अंतर्वैयक्तिक कौशल के अंतर्गत, उन प्रश्नों को हमने सॉल्व किया। अगले वीडियो में हम 2012 से लेकर 2016 तक के जो प्रश्न पत्र हैं उनमें पूछे गए संचार और अंतर्वैयक्तिक कौशल के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। ये प्रश्न आप बहुत अच्छे से तैयार कीजिएगा, क्योंकि इनमें से कभी कोई न कोई प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं में ज़रूर ही पूछा जाएगा, या फिर इसी से संबंधित कुछ शब्दों का हेर फेर करके ये प्रश्न पूछे जाएंगे। तो जब आप इन प्रश्नों को अच्छे से तैयार किए रहेंगे तो आगे जब इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे तो आप उनका सही सही उत्तर दे सकेंगे। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।